साल भर में चार बार नवरात्रि आती है। इस बार जो शारदीय नवरात्रि आ रही है उसमें किन माता का पूजन कौन से दिन करें, आइए पंडित जी से जानते हैं।
सनातन धर्म में नवरात्रों की एक अलग ही महिमा है। इन नवरात्रों के चैतन्य दिवसों में नौ ही दिन नौ देवियों का पूजन करना चाहिए, जिसमें सर्वप्रथम पहले दिन माँ शैलपुत्री का पूजन करना चाहिए। दूसरे दिन द्वितीयम ब्रह्मचारिणी ब्रह्मचारिणी माता का पूजन करना चाहिए। चंद्रघंटा माता का पूजन तीसरे दिन होता है। चौथे दिन कुष्मांडा देवी का पूजन होता है, जो सभी सिद्धि की दात्री है। उन देवी स्कंद माता का पूजन पांचवें दिन होते हैं। कात्यायनी माता का पूजन छठे दिन किया जाता है। सातवें दिन माँ कालरात्रि का पूजन किया जाता है। आठवें दिन महागौरी का पूजन किया जाता है एवं नौवें दिन माँ सिद्धिदात्री का पूजन, सर्व सिद्धि देने वाली माता का पूजन किया जाता है। इन नौ ही देवियों का पूजन करने से मनुष्य के जीवन में सभी प्रकार की सुख समृद्धि ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है और समस्त प्रकार की बाधाओं का निवारण होता है। तीन अक्टूबर से माँ जगतजननी के नवरात्रे हम सबको प्राप्त हो रहे हैं, जिसमें देवी की आराधना करें और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करें। माँ के यह पावन नवरात्रे के पूजन, उपवास, व्रत करने से, अनुष्ठान करने से माँ जगतजननी सभी प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण करती हैं तथा सभी प्रकार की व्याधियों का, रोगों का नाश करती हैं। जगतजननी मैया इस प्रकार से अपने भक्तों की रक्षा करती हैं कि उनको किसी प्रकार की आंच ना आवे, किसी प्रकार का व्यवधान ना आवे और उनके जीवन में सुख समृद्धि ऐश्वर्य की प्राप्ति हो।